बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear friends, welcome back to my channel. Hope you all fine. आज मैं आपके लिए वेट लॉस की वीडियो लेकर आई हूँ। How to lose weight after delivery, what we should do after delivery, diet plan, daily meal, what we should eat, what we should not eat, what we should avoid. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, डिलीवरी के बाद हर फीमेल का ये प्रॉब्लम होता है कि वो अपना वेट किस तरह से कंट्रोल करे, ऐसा क्या खाए जिससे उसका वेट और मज़ीद ना बढ़े बल्कि कंट्रोल में रहे। तो फ्रेंड्स, डिलीवरी के बाद हेल्दी डाइट तो हर फीमेल लेती हैं, लेकिन वो अपनी एनर्जी को रिकवर करने के चक्कर में अपना वेट और बढ़ा लेती हैं हैवी किस्म की चीज़ें खाकर, क्योंकि डिलीवरी के बाद फ़ीमेल को बहुत वीकनेस फ़ील होती है, स्पेशली सी सेक्शन वाली फ़ीमेल्स, और इन लड़कियों को रिकवर करने में भी बहुत टाइम लगता है। सो ज़्यादातर फ़ीमेल्स देसी घी में डूबी हुई पंजीरी एट्सेट्रा यूज़ करना स्टार्ट कर देती हैं, जो कि आपके वेट को और बढ़ा देती है और ये आपके वेट को बढ़ाने के लिए डायरेक्टली इफ़ेक्ट करती है। सो आप पंजीरी ज़रूर खाएं, लेकिन उसमें देसी घी की क्वांटिटी नॉर्मल रखें। नुचड़ता हुआ देसी घी आप लोग मत खाएं, क्योंकि ज़्यादती किसी भी चीज़ की हो खानों में, वो इंसान की बीमारी का सबब बनती है, मोटापे का सबब बनती है। लिहाजा आप लोग ड्राई फ्रूट्स भी खा सकती हैं और साथ दूध का ग्लास भी ले सकती हैं और डीप फ्राई चीज़ों से टोटली परहेज़ रखें। चावल आपने बिल्कुल अवॉइड करने हैं आफ्टर डिलीवरी एंड अपनी डाइट में देसी फूड्स को लाजमी ऐड करें। सुबह ब्रेकफास्ट में आप बॉयल एग्स ले सकती हैं, एक ग्लास मिल्क नीम गर्म, और नाश्ते में आप दलिया भी खा सकती हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी फ्राहम करता है। इसके अलावा आपने ब्रेड टोटली अवॉइड करनी है आफ्टर डिलीवरी। ब्रेकफास्ट में आपने ब्रेड बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है, मैदे की बनी होती है और ये आपका वेट बहुत तेज़ी से गेन करती है। आप लंच में बकरे के गोश्त का सालन काली मिर्चों में बनवा कर खा सकती हैं। बीच में हल्दी को भी ऐड करें। हल्दी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है ज़ख्मों को हील करने के लिए। सो नॉर्मल डिलीवरी हो या ऑपरेट हो, अपने खानों में हल्दी को लाजमी ऐड करें। लाल मिर्च टोटली अवॉइड करें। लाल मिर्च की जगह आप काली मिर्च यूज़ करें। काली मिर्च और हल्दी में आप खाना बनवा कर खाएं, फ्रूट्स यूज़ करें। बट सी सेक्शन वाली फ़ीमेल्स एप्पल और बनाना अवॉइड करें आपके स्टिचेस खुलने तक। स्टिचेस खुल जाने के बाद आप एप्पल और बनाना भी कंज्यूम कर सकती हैं, क्योंकि अगर आप स्टिचेस खुलने से पहले एप्पल्स और बनानास कंज्यूम करेंगी तो वो आपके टाँकों में पस पड़ने का सबब बन सकती हैं और आपके टाँकों को ख़राब कर सकती है, जो कि एक तकलीफ़ देह मरहला है। So you should avoid junk food, deep fry food और मीठा तो आप लोगों ने टोटली नहीं खाना, टोटली मीठे को आपने अवॉइड करना है। पानी आप लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ बॉयल पीना है, कच्चा पानी आप लोगों ने नहीं पीना। कच्चा पानी पीने से पेट बढ़ता है, बाहर की तरफ आता है। आपने डेली अपनी रूटीन में दो कप अजवाइन का पानी लाजमी पीना है, एक कप सुबह और एक कप शाम।
पीने से पहले उसको नीम गर्म कर लें और फिर आहिस्तगी से स्लोली स्लोली एक एक सिप करके पिएं। ये अजवाइन का पानी आपको डेली बनाना होगा फ्रेश। इस पानी से आपका वेट गेन नहीं होता। अजवाइन का पानी आफ्टर डिलीवरी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अपने बेबी को ब्रेस्ट फीड लाजमी करवाएं, इससे आपका वेट गेन नहीं होता। और डेली वॉक लाजमी करें 15 टू 20 मिनट्स। अपनी डाइट में सैलड लाजमी ऐड करें। पेट पर बेल्ट बांधें या मलमल का कपड़ा बांध कर रखें। इन सब बातों को फॉलो करें, इसका आपको बहुत अच्छा इफ़ेक्ट मिलने वाला है इंशाअल्लाह। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। सो, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।